असलाम अलेकुम वेलकुम बाइक पूमा यूटोब चैनल और आप सब कैसे हो में करते हूं कि आप लोग बहुत खुश्ट होंगे बहुत मज़े में होंगे और हम लोग भी बहुत खैड़े से हैं और कि मसीन लगा दिया मैंने कपड़े मेरे धुना चांद हो गये और यह देखिए और मैं कपड़े जो है टिटर्जन कौन सा इस्तेमाल करती हूं मैं आपको बता रही हूं मैं जो है सरफेक्सल इजी वास इस्तेमाल करती हूं और जो से उलन और धोना हुआ तो मैं इजी वास करती हूं उसको और बेट सीट और भी मैं सरफेक्सल से ही धोती हूं इसलिए मेरे बेट सीट और भी चमकते रहते हैं मेरे कपड़े भी चमकते रहते हैं और मैंने बताया थ कочки कपड़े से पीलां पनहटाने के लिले क्या करना चाहिए तो कपड़े से पीलांपनहटाने के लिए अगर देसी थी देसी अगर नुगा आजमाया जाए कपड़े की जो है पांच मेर तक छोड़ दीजिए उसी पे लगा के उसके बाद फिर उसको वास कीजिए फिर देखे कपड़े देखे आपके कैसे चमक जाते हो सारे दाग धपे सब कतम हो जाएंगे तो मेरे जो कपड़े मैंने धोये थे उसको जो है सुखा लिया था सारे कपड़े निकाल लोंगी एक एक करके तो बच्चों की भी कपड़े हैं इसमें जो है अंडर गर्मेंस भी है बनियायन हो गए रहा है फिर थोड़े से बड़े भी कपड़े हैं तो मैं जो वाइट कपड़े होते हैं जिसके जो है हलके लाइट वाले कपड़े होते हैं यह सब जो है मिला कि मैं एक साथ धोलोती हूँ अगर जादे कपड़े हैं तो अलग-अलग होती हूँ और जब थोड़ा रहता है तो light color वाले और white यह मैं एक साथ धोलेती हूँ तो यह सारे कपड़े मैंने निकाल लिये हैं सब light कपड़े हैं और जिसके जो है color नहीं फैट होते हैं वो भी हैं और बाकी जो रंगिन कपड़े हैं वो समय अभी डाली हो मसीन में वो समय धूल रहा है तो यह कपड़े में बाहर डाल के आ जाओंगी और फिर दुबारा से ज गएरा जो है वो लाश्ट में धूती हूं इसलिए कि बेट सीट जो है एक बार कपड़े दूने के बाद में पानी को सिरसरफ ओगहरा में डाल देती हूं तो उसी सरफ के पानी से जो है clean हो जाता है तो यह मैं कपड़े खंगाल रही हूं मसीन में कपड़े खंगालने की व सारा कपड़ा उसी में खंगालने के लिए मैंption बहुत comfortable समझती हूं उसी में खंगालती हूं और ये जो कपड़े मेरे सब धुल चुके थे इसको लाके मैंने यहां पे फैला दिया है इसलिए बारिस का मोसम है बारिस कभी भी आ जाती है तो इसलिए मैं कपड़े धू के फैल मेरा धूल रही हुँ तो मैं अधर सुक्रा दोलमेरा धूलगी मैं I Am कि यह लबीन कापड़े में आपको दिखाई थी वह कप्रें हीरेकित शर्फ अले पानी मैंने निकाल दिया और या जो है एक पानि खंगाल के छोड़ दिया दूसरा पानि भी मैं डाल रही हूँ गया हुँग। तो चलिए मैं कुछ बाते आपसे करना चाहे रही थी तो मैं कुछ बाते कर रही हूं कि जो है बहु में भी बहुत कमी होती है उस सास में कि सास के अंदर भी बहुत कमी होती है तो कोई-कोई बहु भी ऐसी होती है कि उनको बहुत सुधारना भी मुस्किल हो जाता है समझाना निकाल देती हैं उस अधिसे चीज चीजी चोटी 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 सी चीज जराचा Risky पे रहती रहती हैं यह नीता है अगयाद निकालती रहती निकालती चाहिए अच्छी सास वही होती है जो कुछ बुराईयों को ढख लेती है और उसके परदा डाल देती है और उसको समझाती है बाद में अकेले में यह सब चीज मर्दों के सामने नहीं होना चाहिए ससुर हो या मतलब हैस्बेंड हो या कोई भी हो आउरतों की बातें और तो के फोलो करते थे कभी भी जो है कोई बात होती है तो जो जो हैस्बेंड जो घर में मर्दों तक करने वाली जो बात होती है और तो आउरतों की जुम्मेदारी होती है जहां तक आउरतों की बीच होनी चाहिए तो आउरतों का काम है घर की जुम्मेदारी घर की अंदर की मालकि बनने की बाहर तो मर्द मालिक होते हैं अध्य जब करते हैं तो ओर-tols को जो है हमेश़ जुम्मिधारि बहुत अच्छे से निभाना जाई है बहु अच्छी तो अपनी जुम्मधारी सांस को भी अपनी जुम्मम्मिधारी तभी जो है घर चलता है तभी उस घर में खुसाली रहती है और वो एक संपन परिवार होता है तो मैं बाते करते करते हैं और देखिए सारे कपड़े मेरे खरणाल चुके हैं और मैं करनाल के हो चुके हैं बहुत सी बहुत ऐसी होती हैं कि अपनी जो है अच्छाई के लिए सास को घर से निकाल देती हैं वो बेटे कैसे होते हैं जो अपने मा को घर से निकाल देते हैं और बाते मैं नेस्ट वीडियो में करूंगी तो चलिए हमारी वीडियो को लाइक, सेव, सस्क्राइब ज़रूर कर देना, बिल आइकन के बटन को भी प्रेस कर देना, कि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, तो चलिए वाचिंग दा वीडियो, अल्ला आफिज, थाइंक यू, पर कि जहां मैं रहती हूं, वहां का एरिया है, एक काउजी खड़ी हुई है, तो देखिए गया, इस सारे कपड़े जो हमेरे सूप गए थे, जो मैंने डाला था, तो ये सब मैं उठा के लाकि, अब राटी है, मैं चलिए उसको तहानी की तरह, बहर इसमें बेट से बढ़े र कि जार कर। तो मैं चलिए हुई है, चलिए उसको ताहा लेती हुई है, तो मैं चलिए हुई इसको ताहा लेती हुई है,